तो आज हमने इस वीडियो में पढ़ने वाले है यूज आफ वाज या वियर ठीक है इस रहेम का यूज हम लोग पढ़ चुके है तो पहचान यहां देख सकते हैं इस परकार के हिंदी वाक्यों के किरिया के अंत में था थे थी में से कोई एक रहता है ठीक है तथा इसके पहल ठीक है एड्जेक्टिव या अड़वर्ड लागा रहेगा तो सबसे पहले आपका इस ट्रिक्टर यहां दिया गया है सब्जिक प्लस वाज या वियर प्लस नावन या अड्जेक्टिव प्लस अधरवर्ड प्लस फूले ठीक है तो दिया गया एक कोशन आपका मैं उदास ठीक है तो इसको बनाने से पहले आप देख लिए की इसका वाज का यूज कहां युज कहां होता है ठीक है आप यहां सकते है नोट में वाज कहां के यूज होता है और और के उज़ किया जाता है तो आप यहां देख सकते हैं मैं उदास था आई के सांथ वाज के उज़ होगा आई वाज सेड ठीक है नेक्स सेंटेंस आपका महात्मा गांधी एक महानेता थे तो महात्मा गांधी ठीक है वाज ओ ग्रीट डीडर ठीक है आप यहां थेप अमट जाएगा क्योंकि यह नाम है ठीक है तो नाम के साथ हमेज़ा एक नाम रहेगा तो वहाज की उज़ करेंगे हम लोग अगला सेंटेंस है वे लोग अनुपस्थि थे तो वे लोग के साथ लगता है दे वेर ठीक है और अब सेंट यानि उपस्थित यहां फूलिष्टप रहेगा अगरा सेंटर से राधा और सन्या आज उपस्थित थी तो राधा पॉलिष्मा प्रिजचन सबॉज्च सन्या टेका इसमें लग आपका व्यर को यूज्च क्यांकि दो नाम है व्यर पर जेंट टूडे टूडे हनी होता है उड wieलक निगेटिव सेंटर्स कुछ देख लेते हैं यहां एक निगेटिव सेंटेंस में आपने देख सकते हैं दिया गया है वे लोग देया लू नहीं थे और इस ट्रिक्टर आपका होगा सब्जेक्ट प्लस वाज या वेर प्लस नॉट ठीक है उसके बाद नावने डिजेक्टिव जो रहेगा उसको हम लोग लगाएंगे अगला सेंटेंस आपका दियागा वे लोग देया लू नहीं थे तो वे लोग के होता है दे उसके बाद होगा वियर ठीक है नॉट और काइंड यानि देया लू अगला सेंटेंस आपका हम लोग चलाक नहीं थे तो हम लोग का होता है वी ठीक है वी किसान दखता है वियर उसक है तो क्या है यह लड़की है सी वाज नौट रेडी ठीक है रेडी है नहीं होता है आपका त्यार आप इसको बना सकते हैं वह उपस्थित नहीं था ठीक है देख लिजिए फी वाज नौट परजेंट अब लोग नीगेटिव सेंटेंस बनाएंगे ठीक